आज के यह वीडियो बहुत हिमाजदार होने वाला है क्योंकि आज के इस बीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं पैसा कैसे छापने जाता है। और कहां छापता है। सबस्क्राइब आप इस सब्सक्राइब कार दिजिए। हमारे देश में 2000 के नोट मैसूर में छापे जाते हैं आपको बता देखी यहां हर साल में 265 को नोट छापे जाते हैं इसके अलावा हमारे देश में एक पेपर मिल चार बैंग नोट प्रेस और चार टकसाल मिल है पेपर कैसा बनता है पेपर बनाने के लिए बहुत ही बड़े-बड़े कौटन के ब्लॉग लाए जाते हैं इस कोटन का ब्लॉग को अच्छी तरह से मिक्स करके पेपर के रूप में बदा जाता है जब पेपर पुरी तरह से तयार हो जाता है तो उसमें वाटर मार्क टाल जाता है जैसे कि हमको पताए कि अपना जुद्धू है का नोट है और या कुई भी नोट हो उसमें गाती देखेए फोड़ वाटर मार्क पैसा प्रिंटिंग के पहले ही डाल दिया जाता है जिसके बाद इस पेपर की इक्वालिटी की जाज होती है जाज कर सालवनो तथा नासिक में स्तीथ है। प्रिंटिंगे लिए बड़े बड़े पेपर के रोल को काट देत कर छोटी-छोटी सीट बना जती है। प्रिंटिंग करने के बाद नोटों की कटिंग कि जती है। जिसके बाद हमारा पैशा पूलितर से रेडी हो चुका है। पैसा हमारे पास कैसे पहुचता है इंडिया रिजर्ब बैंक के देश में ठाड़े ओपीस है जिन में आहमदाबाद, बेलापूर, चेनई, बंगलेरू, हादराबाद, चंडिगड, भोबाल, जैपूर, गुहाटी, कोलकात्ता, कानपूर, जम्मू, मुंबई, नागपूर, पटना, थिर्वांदनपूर, भूनेस और लखनाउर, सबसे पहुचता है, उसके बाद इसे अलना अलग बैंकों में बाट दिया जाता है, अब को पता चलिया होगा कि हमारे देश में पैसा कैसे छापता है, और यह नोट हमारे पास कैसे पहुंचता है, तो दोस्तों ऐसे देखने के लिए हमारे चांग को सबस्टाइब करें, ब्ले लाइक को प्रस करें, और यह वीडियो अच्छा लाइक को लाइक करें, और जाह जाह शेयर करें